इस वीडियो में हम कंज्यूमर कोर्ट के एक लेटेस्ट जजमेंट के बारे में बात करेंगे जो कि रेरा एक्ट के ऊपर है। और ये सवाल उठाता है कि अगर बिल्डर टाइम से फ्लैट की डिलीवरी नहीं देता है तो कंज्यूमर को क्या करना चाहिए? क्या कंज्यूमर को उसका दिया हुआ पैसा ब्याज समेत वापस मिल सकता है या फिर नहीं? आइए जानते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले थोड़ा सा समझते हैं रेरा एक्ट के बारे में, जिसे हम रियल एस्टेट विनिमय और विकास अधिनियम 2016 के नाम से जानते हैं। इसे राज्यसभा ने 10 मार्च 2016 को और लोकसभा ने 15 मार्च 2016 को पारित किया था, जिसके बाद राष्ट्रपति की भी सहमति प्राप्त हो गई थी। रेरा एक्ट 2016 इंडिया के रियल एस्टेट एरिया में एक नए युग की स्टार्टिंग करता है। इसकी वजह से रियल एस्टेट में ट्रांसपेरेंसी और फाइनेंशियल डिसिप्लिन को प्रमोट किया गया है। इस एक्ट के अंतर्गत जो कंज्यूमर होता है उसे प्रोटेक्शन दी जाती है, जिसकी वजह से एजेंट जो होते हैं कंज्यूमर का शोषण नहीं कर पाते, क्योंकि इसके अंतर्गत एग्रीमेंट टू सेल रूल को बहुत ही सॉलिड बनाया गया है। तो एनसीडीआरसी ने अपने एक अहम फैसले में कहा है कि अगर बिल्डर खरीदार को टाइम से घर की डिलीवरी नहीं देता है तो खरीदार अपना पैसा बिल्डर से वापस मांग सकता है। इस मामले में खरीदार ने सिम्फनी रॉयल प्रोजेक्ट में एक फ्लैट बुक किया था जो कि 42 लाख रुपए का था, जिसमें खरीदार ने 30 लाख रुपए एडवांस में पे कर दिए थे और बाकी पैसे उसे फ्लैट की डिलीवरी पर देने थे। और ये प्रोजेक्ट था दो साल का, लेकिन ये प्रोजेक्ट टाइम से पूरा नहीं हुआ, जिसकी वजह से कंज्यूमर को फ्लैट का कब्जा नहीं मिला। जिसके बाद खरीदार ने बिल्डर पर एक कानूनी नोटिस भेजा, जिसका कोई जवाब उसे नहीं मिला। फिर ये मामला कंज्यूमर कोर्ट में पहुंचा, जहां पर कोर्ट ने उसे 30 लाख रुपए ब्याज के साथ वापस करने का आदेश दिया। जिसके बाद बिल्डर ने इस फैसले को राष्ट्रीय उपभोक्ता आयोग में चुनौती दी, जिसे हम एनसीडीआरसी के नाम से जानते हैं। तो एनसीडीआरसी ने इस मामले की जांच की और कहा कि रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट में खरीदार को असीमित समय के लिए इंतजार नहीं करवाया जा सकता, खासकर तब जब उपभोक्ता ने टाइम से पेमेंट कर दी हो। इस तरह के मामलों में सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी राय दी है और कहा है कि कंज्यूमर ऐसे केसेस में अपना पैसा वापस मांग सकता है। इसीलिए एनसीडीआरसी ने अपने फैसले में कहा कि राज्य उपभोक्ता आयोग का जो फैसला था वो बिल्कुल सही था। बिल्डर को 12 परसेंट इंटरेस्ट रेट के साथ प्लस दस हजार लीगल फीस के साथ 30 लाख रुपए खरीदार को वापस करने होंगे। इसी के साथ उन्होंने बिल्डर की की हुई अपील को खारिज कर दिया। तो अगर किसी ने अपना फ्लैट बुक किया है और उसे टाइम से फ्लैट की डिलीवरी नहीं मिलती है तो ये जजमेंट उनके बहुत काम का है। वो अपना वो इस जजमेंट की हेल्प से अपना पैसा बिल्डर से वापस ले सकते हैं, वो भी इंटरेस्ट के साथ। होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।